चलिए ग्वालियर के बाद सीधे आपको रायपुर ले चलते हैं। प्रोफेशनल कांग्रेस के पांचवें राष्ट्रीय सम्मेलन का समापन हो चुका है। वरिष्ठ कांग्रेस नेता और प्रोफेशनल कांग्रेस के सदस्य यहां पर मौजूद रहे। ऑल इंडिया प्रोफेशनल कांग्रेस के देश भर के अध्यक्ष भी इस समारोह में मौजूद रहे। बंसल न्यूज से कांग्रेस नेता शशि थरूर।
अधिवेशन का आज समापन हुआ। छत्तीसगढ़ में हुए इस राष्ट्रीय अधिवेशन का आज समापन हुआ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है लोकसभा सांसद शशि थरूर जी। हम उनसे ही बात करते हैं कि क्या कुछ इस अधिवेशन में निकल कर आया है और किस तरीके की चर्चाएं हुई हैं। सर, दो दिन का अधिवेशन था, आप भी शुरू से आखिरी तक मौजूद रहे, क्या कुछ निकल के आया है?
देखिए, ये तो दो दिन का यहाँ जैसे आपने कहा अधिवेशन था और इन दो दिनों में मेरे ख्याल में जो कुछ चर्चा हुई काफ़ी दिलचस्प रहा। आ, पूरे भारत से लोग आए थे। हमारे तो 24 राज्यों में ऑल इंडिया प्रोफेशनल्स कांग्रेस के संगठन है, चैप्टर्स हम कहते हैं, और सारे मौजूद थे यहाँ। और क्या हमें अच्छा लगा कि कांग्रेस के अतीत भी लोग आए थे, जैसे कि रघुराम राजन, मशहूर इकोनॉमिस्ट, जो कई महत्वपूर्ण विषय पे बात किया <clears throat> कि हमारे लोकतंत्र में चीज़ें कैसे चलेंगे, अगर आ, हमारे लोकतंत्र पे हमला हो रहा है, क्या क्या हमारी इकोनॉमी, हमारे अर्थव्यवस्था के लिए भी अच्छा है या नहीं। आ, बेरोजगारी के बारे में डिटेल चर्चा हुआ। छत्तीसगढ़ के नेता भी यहाँ आए थे। कल भूपेश बघेल जी डिटेल में चर्चा किया जो वो क्या कोशिश कर रहे हैं इस प्रदेश में। आज टी एस सिंहदेव साहब भी थे और उनके साथ दो मंत्री। आ, तो मेरे ख्याल में छत्तीसगढ़ को लोग को लोगों को भी पूरा ऑल इंडिया प्रोफेशनल्स कांग्रेस के पूरे देश के डेलीगेट्स को दिखा सकते थे कि इस राज्य में जो मॉडल चल रहा है विकास का, इसके बारे में आ, उनकी जानकारी बढ़ाने के लिए। फिर आ, हमारे ये तो एआईपीसी का सम्मेलन था, तो नेचुरली एआईपीसी के लोग आपस में भी बात करने की ज़रूरत थी कि हमारे अनुभव क्या है इस पाँच साल में, क्या क्या बदलना है, क्या अच्छा चल रहा है, क्या इतना अच्छा नहीं चल रहा है, उस किस्म की बातचीत भी काफ़ी हुई। और हमने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है जो हम माध्यमों को भी देना चाहते हैं। आ, मेरे पास ख्याल में आ, यहाँ होगा उसका उसकी कॉपी, जिसमें हमने कहा है कि भारत में जो कुछ चल रहा है आजकल ये ठीक नहीं है, हमारे हम काफ़ी चिंतित चिंतित है और क्यों, तो काफ़ी डिटेल में लिखे हमने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया यूनानिमसली, सब लोग तो एक साथ थे इसमें। तो ये सब क्या है, मेरे ख्याल में ये दो दिन के बाद लोग यहाँ से चले गए हैं अपने इलाके में वापस, लेकिन एक नया ऊर्जा के साथ।
सर, आपने जैसे रेजोल्यूशन की बात करी, ईडी की कार्रवाई लगातार हो रही है, चाहे सोनिया गांधी से पूछताछ की बात हो या फिर राहुल गांधी जी से, लगातार आप लोग वहाँ विरोध प्रदर्शन भी किए हैं, गिरफ्तारी भी हुई है आप लोगों की, लेकिन कोई रास्ता निकलता नहीं आ रहा है। छत्तीसगढ़ में बड़ा आंदोलन हुआ है इसे लेकर, क्या सोचते हैं ईडी की कार्रवाई को लेकर?
देखिए, हम सोचते हैं कि सरकारी स्थापनों को ऐसे दुरुपयोग करना ठीक नहीं है। एक राजनीतिक इस्तेमाल हो रहा है हमारे आ, सरकारी स्थापनों को। IT, revenue intelligence, ED, CBI, ये सब जो कुछ कर रहे हैं, ये सरकार का काम, राजनीतिक काम विपक्ष के नेताओं के खिलाफ ऐसे करना बिल्कुल ठीक नहीं है। ये कभी नहीं हो सकता कि हमारे देश में जो आर्थिक इरेगुलरिटीज होते हैं, गलतियां जो होते हैं, सिर्फ विपक्ष के नेताओं करते हैं। क्या कोई और, क्या भाजपा के साथ कोई पैसे नहीं है, कोई किसी उनको कुछ नहीं देते हैं क्या? और अगर राजनीति में कुछ चीज़ें हो रहे हैं तो अगर आप एक ऑब्जेक्टिव इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन है तो आप सबको आप इन्वेस्टिगेट कीजिएगा, लेकिन ऐसे तो सिर्फ टारगेट करके चुन चुन के विपक्ष के नेताओं को पकड़ना मेरे ख्याल में ये दुरुपयोग है और ये ठीक नहीं है। हमारे देश में कितने बड़े समस्या है, हमारे लोकतंत्र पे इस किस्म के हमला करना देश के लिए बुरा है। रघुराम राजन का भाषण इसी पे था। अब ईडी का नाम नहीं लिया उसने, लेकिन वो कह रहा था कि भविष्य के लिए, भारत के लिए लोकतंत्र को मजबूत करना काफी महत्वपूर्ण है।
तो देखिए, ये थे शशि थरूर जी, जिन्होंने बताया कि जो दो दिन का अधिवेशन था, यहाँ से जाने के बाद जो टीम है वो काफ़ी ऊर्जावान रहेगी। साथ ही साथ ईडी की कार्रवाई में कहा कि केंद्र सरकार जो है वो ईडी और जो अन्य जा, जांच दल है उसका दुरुपयोग कर रही है। कैमरामैन योगेश के साथ गौरव शुक्ला, बंसल न्यूज़, रायपुर।